नमस्कार मैं पल्लवियर आप सभी का स्वागत करती हूँ आए एमटी मेडिया के विशेश कारकाम हिस्ट्री ओफ दे डे में महत्मा गांधी ने आज के दिन शुरू किया था एतिहासिक डांडी मार्च इतिहास में 12 मर्च 1930 की तारिक महत्मा गांधी के डांडी मार्च के लिए विशेश रूप से उलेखनी है इसे स्वतंद्रता संग्राम का एहम पड़ाव माना जाता है राष्ट पिता महत्मा गांधी ने 12 मार्च के दिन एमदाबाद इस्थित साबर मती आस्रम से नमक सत्य ग्रह के लिए दांडी यात्रा शुरू की थी इस यात्रा के जरिये बापु ने अंग्रेजों के बनाए नमक कानून को तोड़कर उस सत्ता को चुनोती दी थी जिसके बारे में कहा जाता था कि उसके सामराज जमे कभी सुरज नहीं डूपता गांधी जी ने इसके साथ समय ने अवैग्या आनोलन में शुरू किया था और ब्रिटी सरकार को कर अदाना करने के लिए कहा था भारत सरकार ने आज के दिन केती साहित्य अकादमी की स्थापना साहित्य अकादमी भारते साहित्य के विकास के लिए सकेरे रूप से कारे करने वाली राष्टे संस्था है इसका गठन 12 मार्च 1954 को किया गया था साहित्ते अकादमी का उद्देश से उच साहित्तिक मापदंड इस्थापित करना भारते भाषाओ और देश में होने वाली साहित्तिक गती विद्यो का पोशन और समन्वे करना है साहित्य अकादमी की स्थापना हाला कि सरकार ने की है फिर भी यह एक स्वायत सासी संस्था के रूप में कार्या करती है इस संस्था का पंजी करन 7 जनवरी 1956 को किया गया था मुंबई में आज की दिन हुए थे सिलसिलेवार 12 बम धमाके 12 मार्च 1993 को देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में एक के बाद एक बारे बम बलास्ट हुए थे जिसमें 257 लोग मारे गए थे 713 लोग गंभीर रूप से गायल हुए थे पुलिस और सीबियाई के अनुसार इन बम धमाकों की साजिस अंडर वर्ल डॉन, दाउद इब्राहिम, टाइगर मेमन, मुहमद दोसा और उनके साथियों ने रची थी ये बम धमाक के 6 दिसमबर 1992 को आयोध्यमी विवादे धाचाट दाहे जाने के बाद हुए दंगों का बदला लेने के लिए किये गए थे बुंबई बम धमागे दुनिया का पहला ऐसा आतंकवादी हमला था जहां दूसरे विश्यूद के बाद इतने बड़े पैमाने पर RDX का इस्तमाल किया गया था परसिद वालिन वादग यहूदी मेनुहिन का आजगी दिन हुआ था निधन सुपरसिद वालिन वादग और प्रस्तोता यहूदी मेनुहिन का निधन 12 मार्च 1999 को हुआ था यहूदी मेनुहिन को 20 सदी के महानताम वालिन वादगों में माना जाता है 1950 के दसक के मद्या यहूदी मेनुहिन प्रधान मंत्री जवारलान नहरू के आमंतरन पर अपनी कला के प्रदर्शन के लिए भारत आये थे अपना जदातर कला जीवन युनाइटेड किंग्डम में व्यतीत किया हालाकि उनका जन्व अमेरिका में हुआ था यहूदी मेनुहिन 1970 में स्विजर लेंड के नागरिक बने लेकिन 1985 में उन्होंने युनाइटेड किंग्डम की नागरिकता ले ली थी आज के लिए बस इतना ही, कल फिर भेट होगी इतिहास में दर्ज कुछ और मैध पुन घटनाओं के साथ और अब आज का राशिफल आज का राशिफल जोतिश वैग्यानि गुरुदेव भारत ग्यान भूशन जी दुआरा 12 मार्च दिन सुक्रवार आज के भाग्य के विशेवस्तू है सुक एशवर्य मेश आपके सुक एशवर्य के लिए भाग्या 34 प्रतिशत कारोबार में व्रद्धी होगी यात्रा के योग हैं आपको सत्रों के आतंक से छुटकारा मिलेगा कार्या भार अधिक रहेगा मन शांत रहेगा उच्छा एवं प्राक्रम में व्रद्धी के योग हैं शुबरंग सफेद नीलाता निशेदरंग लाल सिंदूरी व्रेश आपके सुक एशवर्य के लिए भाग्या 89 प्रतिशत मनवांचित स्थान पर टांसफर के योग हैं बेवज़ा के खर्चों पर निशेदरंग लेने के योग हैं शुबरंग अल्ट्रा वाइट मल्टी कलर तथा निशेदरंग गुलाबी बसंती मिथुन आपके सुक एशवर्य के लिए भाग्या 70 प्रतिशत विद्ध्यार्थियों के लिए समय अनुकूल है आपके स्वास्थ पर ध्यान दें, संतुलित भोजन करें, आपकी पदों नती होने की संभावना है, कारेशेतर में प्रगती के योग हैं, शुबरंग हरा सफेतर, निशेदरंग पीला काला कर्क, आपके सुक एश्वर्य के लिए भागया सततर परतिशक, स्वास्थ सामानने रहेगा और आमदनी बढ़ने के साथ साथ रुका हुआ पैसा भी मिलेगा, छातरों को सफलता मिलने के प्रबल योग हैं, आपके खर्चे बढ़े हुए रहेंगे, अधिक व्या करने के उपलबदी एमम अर्सर की प्राप्ति के योग हैं, कार्यों में अनावशक अवरोध आ सकता है, परन्तु यह सब एस्थाई है, विदेश के लिए इन दिनों में उत्तम योग हैं, किसी महत्पूर्ण कार्य के पूर्ण होने से मन प्रसंद्र होने के योग हैं, शुबरंग की और से चिंता हो सकती है, करियर या कारो बार या फिर नोकरी में उता चड़ाओ के दोर से गुजर्त हुए, कार्य शेतर में सक्रेटा बनाए रखनी होगी, भाग्या में विद्धी के योग हैं, शुबरंग हरा सफेत, निशेदरंग पीला लाल, तुला, आपके सुक आपके साथ है, समय अनुकूल चल रहा है, निवे शुब रहा है, निवे शुब रहा है, कार्य शेतर में उचाधिकार्यों से तनाव उत्पन होने के योग है, शुबरंग सफेत, निशेदरंग सिंदूरी, धनु, आपके सुक एश्वर्ये के लिए भागयों नंचास प्रतिशत, वेवसायों को अच्छे वे बड़े ग्राहक मिल सकते हैं, पूर में जो उधार द मकर आपके सुक एश्वर्ये के लिए भागया सिर्पतिशत, परिजनों के साथ मद्वेद हो सकता है, भागया आपके साथ है, उसका लाब उठाएं, अपनी कुशलता एवम होश्यारी से असंभव कारियों को पूरा करेंगे, उद्धम शीलता एवम पहल करने की शमता बढ आपके सुक एश्वर्ये के लिए भागये क्या सिर्पतिशत, कारिये के अधिकता रहेगी, परन्तु गर्व का भी अनुभव होगा, समय अनुकूल है, जिवन साथी का पूर्ण संयोग प्राप्त होगा, संबंदों में सुबसमाचार की प्राप्ति होगी, जमीन आपके सुक एश्वर्ये के लिए भागये 46 प्रतिशत, कारोबार में अनुकूलता बनी हुई है, आकस्मिक रूप से महत्पून कार्य सिद्ध होगे, आपके कुछ काम दोस्तों और भाईयों के मदद से पूरे हो जाएंगे, आप सुभाव से थोड़ा चिड़-चिड़े पदो उनती के योग हैं, शुबरंग सफेता, निशेदरंग पीला सभी के लिए दिन का नकारात्मक प्रभावी समय प्रात्य दस बच कर 36 मेर्ट से दो पैर 12 बच कर 21 मिनट तक अधिक जानकारी के लिए समपर करें जो 30 वे ज्यानिक गुरु दें भारत ज्यान भूशन जी को सुन्य एक दो एक, दो छै, छै, आठ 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 या सुन्य नो आठ तीन साथ, सुन्य छै, सुन्य दो चार चे पर आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे नई जानकारियों के साथ तब तक देखे रहें सब्सक्राइब कीजिए आई एमटी मेडिया